Hey guys, welcome to our channel join MNS Academy. आज के वीडियो में हम Current Affairs के क्वेश्चन करेंगे। इस वीडियो में मैंने जनवरी और फरवरी के Current Affairs लिए। इससे पहले मैंने आपको पूरा कंप्लीट करवा दिया है। सो, मैंने आपको अगस्त से Current Affairs सारा करवाया है, एमसीक्यू फॉर्म में भी और वन लाइनर फॉर्म में भी। इसमें जनवरी और फरवरी के करेंगे। थोड़ा लेट हो गया I know, लेकिन मैं भी आपको पूरा अप्रैल तक Current Affairs प्रोवाइड कर दूंगी। तो जिसने नहीं देखा है पहले का वो जाके देख सकते हैं। अभी हम ये स्टार्ट करते हैं। और अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो हमारे तो टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लो हमारा चैनल। यहाँ पे आपको daily free quizzes and lecture के पीडीएफ्स मिल जाते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। Who recently in January 2021 got appointed as managing director of State Bank of India? तो एसबीआई का मैनेजिंग डायरेक्टर किसको अपॉइंट किया है जनवरी में? अभी मैंने बोला ना जनवरी और फरवरी के, तो स्टार्टिंग में कुछ क्वेश्चंस जनवरी के हैं, बाद में फरवरी के हैं। ऑप्शंस है स्वामीनाथन जानकी रामन, अश्विनी कुमार तिवारी, अश्विनी भाटिया, या only one and two, all one two and three. तो इसका करेक्ट आंसर है ओनली वन एंड टू, मतलब ये दोनों जो है इन दोनों को ही मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। Next question is what is India's rank in 2020 corruption precipitation index released by Transparency International? ये जितने भी रैंकिंग वाले क्वेश्चंस आएंगे आपको उसमें याद रखनी है इंडिया की रैंकिंग, ठीक है। जैसे ये हो गया करप्शन के ऊपर, फिर हैप्पीनेस के ऊपर आता है, then business, ease of doing business, ऐसे करके काफ़ी सारे इंडेक्सेस आते हैं जिसकी आपको रैंकिंग याद रखनी होगी। तो इसमें इंडिया की रैंक आई है एटी सिक्स्थ पोजीशन। नेक्स्ट है who was the only foreigner to receive Padma Vibhushan award in 2021? तो 2021 के जो पद्म भूषण विभूषण ये वाले अवार्ड्स होते हैं ये दे दिए गए हैं, आपको पता होना चाहिए। और किस किस को कौन से फील्ड में मिला है आपको वो सारे नाम भी याद होने चाहिए। अभी इस क्वेश्चन में पूछा है कौन सा एक ओनली फॉरेनर है जिसको ये अवार्ड मिला है। सो ऑप्शंस देखते हैं, रिसेप ताइब एर्डोगान, सेकंड है डोनाल्ड ट्रंप, थर्ड है शिंजो आबे, फोर्थ है Boris Johnson and fifth is Angela Merkel. So इसका करेक्ट आंसर है option 3 Shinzo Abe. So ये कौन है? शिंजो आबे जो है ये है PM of sorry former PM of Japan है ये, अब नहीं है, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप भी अभी फॉर्मर हो चुके हैं। ये जो रिसेप ताइब है ये है president of Turkey and Angela Merkel कौन है? ये है chancellor of Germany and Boris Johnson कौन है? ये है PM of United Kingdoms. Okay, सारा कंप्लीट हो गया ना। नेक्स्ट है what was the theme of fifty first edition of 2021 World Economic Forum annual meeting the Davos agenda 2021? तो ये मीटिंग की नाम थी, इस, हमें से पूछा है कि इसका थीम क्या था, ठीक है। Together we fight the virus, stakeholder of cohesive and sustainable world, a crucial year to rebuild trust, responsive and responsibility leadership, together we can.
तो इसका जो थीम था वो था a crucial year to rebuild trust. Next है what was India's rank in Asia Pacific personalised health index 2020 report. तो एशिया पैसिफिक मतलब जो एशिया और पैसिफिक रीजन है ना, वहीं के कंट्रीज़ को जज किया जाता है। बाकी यूरोपियन नेशंस और उधर साइड के वेस्टर्न जो भी हैं उनको नहीं देखा जाता, ठीक है। तो इसमें इंडिया की रैंक आई है टेंथ पोजीशन। तो इसमें आपको ये भी याद रखना है, यहाँ पे ज़्यादा कंट्रीज़ भी नहीं होंगी, उस हिसाब से इंडिया की ये रैंक आई है। बट इंडिया की हेल्थ कंडीशन आपको भी पता है किस तरीके से है। एंड अभी आप देख भी सकते हो कोविड सिचुएशन में कितना बुरा हाल है इंडिया का। In the first phase we have still manage to do well, but अभी जो सेकेंड फेज़ आया है इसमें बहुत ही ख़राब कंडीशन होती जा रही है इंडिया की। सो, अभी रिसेंटली ही मैं न्यूज़ देख रही थी तो मैंने देखा किस तरीके से लोग ऑक्सीजन सिलेंडर्स एंड वैक्सीन को स्टोर करके रख रहे हैं एंड then उसको नॉर्मल प्राइस से बहुत ज़्यादा हाई प्राइस पे दे रहे हैं। तो सिर्फ इसमें गवर्नमेंट की गलती नहीं होती है, तो ज़रूरी नहीं है उसमें हम हमेशा गवर्नमेंट को ही ब्लेम करें, कुछ लोग भी ऐसे होते हैं जो इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। In January 2021 union minister Rajnath Singh unveiled India's first indigenous driverless metro car at BEML manufacturing facilities in Bengaluru. Which metropolitan region will be the first to avail its service? तो बोला है कि जनवरी 2021 में जो यूनियन मिनिस्टर है राजनाथ सिंह, इन्होंने इंडिया की फर्स्ट इंडिजीनियस मतलब खुद बनाई हुई ड्राइवरलेस मेट्रो कार को इनॉग्रेट किया। ठीक है, ये कौन से रीजन में चलेगा, मेट्रोपॉलिटन रीजन में चलेगा, ये हमसे पूछा गया है। मुंबई, बैंगलोर, कोलकाता, चेन्नई या न्यू दिल्ली। तो ये हो रहा है मुंबई में। इसकी बहुत बड़ी सेरेमनी भी हुई थी, न्यूज़ में भी आया था काफ़ी, सो मे बी आपने देखे होंगे फुटेजेस वगैरह। नेक्स्ट है which country participate in two day virtual event Prarambh startup India international summit 2020। तो किस कंट्री ने पार्टिसिपेट किया है? दो दिन का एक वर्चुअल इवेंट हुआ था जिसका नाम था प्रारंभ, ये स्टार्टअप इंडिया के लिए हुआ था। तो ब्रिक्स, एशियन, ओपेक, बिम्स्टेक या सार्क। तो जो बिम्स्टेक कंट्रीज़ हैं उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। बिम्स्टेक में कौन कौन सी कंट्रीज़ है नोट डाउन कर लो, वो आपके लिए बेटर रहेगा बिकॉज सार्क का एक बार फुल फॉर्म आया हुआ है तो मे बी बिम्स्टेक का भी आ सकता है। मैं कंट्रीज़ बता रही हूँ इसमें कौन कौन सी है। बांग्लादेश है, भूटान है, India, Nepal, Myanmar, Thailand and Sri Lanka. Total seven countries है। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है वो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना नीचे। ओके, ये जो ओपेक है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Organisation of petroleum and exporting countries. ठीक है, organisation of petroleum and exporting countries. इसमें टोटल थर्टीन कंट्रीज़ आती है। तो ये पेट्रोलियम से रिलेटेड है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इराक में।
जो मैं साथ में एक्स्ट्रा बताते जाती हूँ उसको नोट कर लिया करो, बिकॉज अभी जो एनडीए का रिसेंट एग्जाम हुआ था 2021 का फर्स्ट फेज़, उसमें दो क्वेश्चन तो डायरेक्ट आए थे जो करंट अफेयर का मैंने मॉक करवाया है, एंड एक इनडायरेक्ट आया था, तो मैंने आपको सेशन के बीच में ही बताया था। तो जो स्टैटिक के भी क्वेश्चंस आते हैं ना, वो करंट के अराउंड ही रिवॉल्व होते हैं। जैसे इन सब में अभी आया कुछ ना कुछ होगा और इन कंट्रियों से हम जुड़े भी हुए हैं, इंडिया तो सब में है, तो इसमें से किसी की भी फुल फॉर्म आ सकती है, पूछ सकते हैं इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आ सकते हैं एग्जाम में। ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या है, इसका बहुत ईजी है क्योंकि ये सारी कंट्रीज़ के जो फर्स्ट फर्स्ट लेटर है उनको लेके ही बनाया गया है। जैसे इस सब में देखो आप, इनका फुल फॉर्म कुछ और है और कंट्रीज़ इसमें अलग है, इसमें भी ऐसे है, लेकिन ब्रिक्स में क्या है, बी फॉर ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना एंड एस से South Africa. So let's come to next question. Who was the chairman of Parliament Consultative Committee of Ministry of Commerce and Industry that framed the new foreign trade policy 2021 to 26 of India? तो बोला है कि चेयरपर्सन, चेयरमैन कौन था पार्लियामेंट का जब ये, अ, न्यू पॉलिसी बनाई गई है ट्रेडिंग के लिए। हरदीप सिंह पुरी, रमेश पोखरियाल, पीयूष गोयल, निर्मला सीतारमन या नितिन गडकरी। तो ये है पीयूष गोयल। अच्छा, यहाँ से जो इम्पोर्टेंट है रमेश पोखरियाल, ये कौन है? ये एजुकेशन मिनिस्टर है। पीयूष गोयल जो ये है, ये है रेलवे मिनिस्टर, और निर्मला सीतारमन है ये फाइनेंस मिनिस्टर। आप मुझे बताओ नितिन गडकरी क्या है, ठीक है, कमेंट करके बताना क्या है ये, किसके मिनिस्टर है मतलब। नेक्स्ट है when was first national road safety month observed by ministry of railway transport and highway. सबसे पहली बार नेशनल रोड सेफ्टी मंथ हमने बनाया है और ये मिनिस्ट्री ऑफ जो रोड ट्रांसपोर्ट है इन लोगों ने सेलिब्रेट किया है। ये कब से कब तक हुआ था ये पूछा है, तो ये हुआ था 18 जनवरी से लेके 17 फरवरी तक, ठीक है, पूरा एक मंथ। नेक्स्ट है recently in January 2021 Padma awardee doctor V Shanta passed away, she was India's renowned. तो ये जो डॉक्टर वी शांता थी किस फील्ड से थी हमसे ये पूछा गया है। गायनेकोलॉजिस्ट, ऑन्कोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजिस्ट, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट या न्यूरोलॉजिस्ट। तो ये थी ऑन्कोलॉजिस्ट। ऑन्कोलॉजिस्ट क्या होते हैं? ऑन्कोलॉजिस्ट जो होते हैं वो कैंसर के डॉक्टर होते हैं, ठीक है, और कार्डियोलॉजिस्ट जो हार्ट में अगर कोई बीमारी होती है तो उसके डॉक्टर होते हैं। नेक्स्ट है which state government rename Gorewada international zoo as Bala Saheb Thackeray Gorewada international zoological park. ये क्वेश्चन वैसे कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज ये एक स्टेट का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो महाराष्ट्र का, तो, अ, जो महाराष्ट्र में एक इंटरनेशनल ज़ू था उसका नाम बदल के ये कर दिया। आपको वैसे भी पता होगा बाला साहब ठाकरे ये सब उनकी पार्टी का उधर ही है, महाराष्ट्र की पार्टी का ये, ठीक है। नेक्स्ट है which country got approved from the union cabinet for signing an MOU with India for cooperation of solar energy sector. Solar energy पे अभी काफ़ी ज़्यादा काम हो रहा है, अगर आपने नोटिस किया होगा तो।
तो ये किस कंट्री के साथ एक एमओयू साइन किया गया है? उज़्बेकिस्तान, अज़रबैजान, केनिया, यूगोस्लेविया या मंगोलिया। तो ये किया है उज़्बेकिस्तान के साथ। उज़्बेकिस्तान की करेंसी क्या है? उज़्बेकिस्तानी सोम, ठीक है। और यहाँ का कैपिटल क्या है? टशकेंट करके जगह है, वो इसकी कैपिटल है। नेक्स्ट है who was awarded the Nelson Mandela World Humanitarian Award. किसको ये अवार्ड मिला है ये पूछा है। मर्लिन वगैरह, खादिजा फराह, रवि गायकवाड़, नरेंद्र मोदी या अबी अहमद। तो ये मिला है रवि गायकवाड़ को। नेक्स्ट है what is India's rank in 2021 military strength ranking listed by Global Fire Power. तो इंडिया की मिलिट्री स्ट्रेंथ तो काफ़ी अच्छी है, तो इंडिया किन से नंबर पे है? फोर्थ नंबर पे है। जहाँ तक मुझे नॉलेज है जो फर्स्ट कंट्री है वो है यूएस, सेकंड पे है रशिया और थर्ड पे है चाइना, फोर्थ पे इंडिया है। आप एक बार क्रॉस चेक कर लेना इसको। लेकिन नेक्स्ट है which country's first indigenously developed satellite Amazonia one will be launched by ISRO. एक कंट्री है जिसने अपनी फर्स्ट सैटेलाइट डेवलप्ड की है जिसका नाम है अमेजोनिया वन। ये जो सैटेलाइट है ये लॉन्च की जाएगी इसरो की तरफ से। तो ये कौन सी कंट्री का है हमसे ये पूछा है। मैक्सिको, कोलंबिया, इक्वाडोर, चिली या ब्राज़ील। तो ये ब्राज़ील का है। ब्राज़ील का कैपिटल क्या है और करेंसी क्या है? तो कैपिटल तो है ब्राज़ीलिया और जो करेंसी है वो है ब्राज़ीलियन रियाल, ठीक है। जैसे इंडिया के आसपास की कंट्री के होते हैं ना Indian rupees, Pakistani rupees, Nepali rupees, तो वैसे ही जो रियाल है वो एक करेंसी है और जो कंट्री उस करेंसी को यूज़ करती है वो बस आगे अपने कंट्री का नाम लगा देते हैं। नेक्स्ट है what was theme of sixteenth Pravasi Bharatiya Divas that was celebrated on January nine twenty twenty one. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है। और ये सिक्सटीन्थ एडिशन था, हमसे पूछा है इसकी थीम क्या है। सेलिब्रेट किया जाता है ये नाइन जनवरी को। Hundred year of Gandhi's return from South Africa, अपना भारत अपना गौरव, redefining engagement with the India's diaspora, contributing to Atmanirbhar Bharat या role of Indian diaspora in building a new India. तो इसकी जो थीम थी वो थी कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। ये मैंने आपको थीम्स वाले में भी करवा दिया था और मैंने वहाँ पे भी ये बताया था कि जितने भी थीम है ज़्यादातर में इस बार देखा जा रहा है आत्मनिर्भर कहीं ना कहीं यूज़ हो रहा है। सो इन केस आपको अगर एग्ज़ाम में कुछ नहीं याद आ रहा तो गेस वर्क कर रहे हो तो आप यहाँ से जा सकते हो, मतलब आत्मनिर्भर देख के सोच सकते हो या तुक्का लगा सकते हो कि अगर ट्वेंटी ट्वेंटी वन का पूछा है तो यही होगा।
नेक्स्ट है which portal was launched by Ministry of Education to provide training to teachers through various online training module. तो अभी देखा आपने कि कोविड की वजह से सारे टीचर्स को भी ऑनलाइन ही पढ़ाना पड़ रहा है, बट ये चीज़ ज़रूरी नहीं है कि सारे टीचर्स को ऑनलाइन पढ़ाना आता हो। सो, इसीलिए टीचर्स अच्छे से पढ़ा पाए तो मिनिस्ट्री ऑफ जो एजुकेशन है उन्होंने एक ट्रेनिंग प्रोग्राम प्रोवाइड किया है, एक पोर्टल लॉन्च किया है उसके लिए, ताकि वो लोग भी सीख सके कैसे ऑनलाइन करवाना है। ठीक है, तो नाम क्या है उस पोर्टल का ये पूछा है, ई ज्ञान मित्र, एस्पायर, सामर्थ, यू राइज या निष्ठा। तो इस पोर्टल का नाम है निष्ठा। नेक्स्ट है what was the theme of fourth edition of One Planet Summit 2021 that was virtually organised by France. तो फ्रांस ने एक समिट ऑर्गेनाइज्ड किया था, वन प्लैनेट समिट, ये फोर्थ एडिशन था, इसकी थीम हमसे पूछी है। Attaining the 2030 agenda, delivering on our promise. Second option है green economy towards poverty eradication. Third है toward 2030 goals, making the decade count. Next है let's act together for nature and the last one is climate change in the time of pandemic. इसका करेक्ट आंसर है let's act together for nature. Next one is which among the following was the second edition of biennial Pan India largest coastal defence exercise coordinated by Indian Navy in January 2021. ये मिलिट्री एक्सरसाइज पे क्वेश्चन है, प्लीज़ इसको याद रखना, ठीक है। ये बाइनियल, पहले ये बताओ मुझे बाइनियल मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है साल में दो बार होना, नहीं, इसका मतलब होता है दो साल में एक बार होना, ठीक है। बाय एनुअल नहीं है, तो इससे कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। साल में दो बार नहीं होती, दो साल में एक बार होती है ये एक्सरसाइज, इसलिए और भी इम्पॉर्टेंट है। ये दो साल में एक बार हुई है, मतलब इससे पहले 2019 में हुई होगी, अभी 2021 में हुई है। नाम क्या है इसका देखो, इसका नाम है सी विजिल 21। एक और चीज़ है इसमें कि ये सिर्फ इंडिया ही करता है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी और के साथ करता है। तो पहला एडिशन था 2019 में हुआ था एंड ये सेकेंड एडिशन है, ये 2021 में हुआ है, इसमें कोई और कंट्री इंक्लूडेड नहीं है अभी तक। नेक्स्ट है the light combat aircraft got approved from the cabinet committee on security for its procurement in January 2021। तो कौन सा जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है उसको अप्रूवल मिल गया है cabinet community of on security से? होंगडो, के आई, तेजस, यक या टेक्सट्रॉन। तो इस कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का नाम है तेजस। नेक्स्ट है what was India's passport rank in Henley Passport Index Q one twenty twenty one global ranking.
ये क्वेश्चन आया हुआ है किसी किसी एग्जाम में, तो इसको याद कर लेना। इंडिया की रैंकिंग जो आई है वो है एटी फिफ्थ पोजीशन। फर्स्ट जो आया है इसमें कंट्री वो है, सो फर्स्ट है जापान, सेकंड इज़ सिंगापुर, थर्ड पे दो कंट्री हैं, उन दोनों का आप मुझे नाम बताओगे, ठीक है। दो कंट्री पे टाई हुआ है थर्ड में, वो कौन सी दो कंट्री है पता करके बताओ मुझे। नेक्स्ट है, who was recently appointed as the new chairman and chief executive officer of railway board under ministry of railway. तो किसको अपॉइंट किया गया है new chairman and chief executive officer which is CEO. CEO का फुल फॉर्म ये होता है। विनोद कुमार यादव, अजय त्यागी, हर्ष कुमार, सुनीत शर्मा या रेखा शर्मा। तो ये है सुनीत शर्मा, ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, where is the world's longest platform being constructed. World का सबसे लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म कहाँ कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है? Vijayawada railway station Andhra Pradesh, Chhatrapati Shivaji terminus Maharashtra, Hubli railway station Karnataka, Howrah railway station West Bengal या चारबाग रेलवे स्टेशन लखनऊ। तो ये हो रहा है कर्नाटका में, स्टेशन का नाम है हबाली रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट है, when was world's Braille day annually observed by United Nation. Braille day जो होता है, वर्ल्ड ब्रेल डे, वो कब देखा जाता है? ये होता है फोर्थ ऑफ जनवरी को। ये बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, how much amount has been allocated for health care sector over the next six year according to budget 2021 and 2022। तो आपको जो नया बजट आया है उसको देख लेना, मैंने करंट अफेयर वाले में भी कराया है, नहीं तो आप, अ, गूगल पे भी ऐसे सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। एक बार थोड़ा सा समरी पढ़ लेना, ठीक है। तो इसमें हमसे पूछा है हेल्थ सेक्टर के लिए इस बार काफ़ी पैसा दिया गया है, तो कितना पैसा दिया गया है, which is around rupees sixty four thousand one hundred and eighty crore, ठीक है। इतना स्पेंड करेंगे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ पे अगले छः साल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, इसलिए मैंने इसमें आंसर नहीं लिखा है। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे सब कमेंट करके बताएंगे। What is India's rank of Reliance Jio in Brand Finance Global 500 ranking of strongest brand globally. मतलब टोटल 500, अ, ऐसे ब्रांड्स लिए गए थे, उनकी रैंकिंग की गई है, उसमें से रिलायंस जियो की कितनी रैंकिंग आई है ये पूछा आपसे। फिफ्थ पोजीशन, टेंथ, फोर्टीन्थ, ट्वेंटी वन या थर्टी टू। तो कौन सी पोजीशन आई है ये आप चेक करो और मुझे बताओ, और अगर आपको पहले से ही पता है तो भी बताओ।
नेक्स्ट है who has been appointed as new CEO of Ayushman Bharat scheme, Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. इसके न्यू सीईओ किसको अपॉइंट किया गया है? Arjun Goyal, Mukundakam Sharma, M S Anand, R S Sharma या जी के पिल्लई। तो ये किया गया है आर एस शर्मा को। नेक्स्ट है who has been appointed as the MD and CEO of SBI Card and Payment Services Limited. SBI Cards and Payment Services Limited के new MD and CEO किसे अपॉइंट किया गया है? तो ये किया है रामा मोहन रॉय को। ठीक है, रामा मोहन रॉय। और एग्जाम के लास्ट क्लास में सीएम और गवर्नर पक्का याद करके जाना। ठीक है, सारे स्टेट के सीएम्स कौन है और गवर्नर कौन है। नेक्स्ट है according to the World Health Organization which country has the highest number of new case of leprosy in the world. Leprosy एक बीमारी आप सबको पता है, तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग कौन सी कंट्री है जिसमें ये नंबर जो हाईएस्ट पाए जा रहे हैं लेप्रेसी के केसेस के? इंडोनेशिया, ब्राज़ील, थाईलैंड, चाइना या इंडिया। तो इंडिया में देखा जा रहा है ये हाईएस्ट केस। ओके, सो जल्दी से एक बार इस कंट्री के कैपिटल्स देख लेते हैं। इंडोनेशिया का कैपिटल क्या है? जकार्ता। ब्राज़ील का कैपिटल अभी मैंने आपको पीछे ही बताया था, फिर से बता दे रही हूँ, ब्राज़ीलिया। थाईलैंड का कैपिटल है बैंकॉक। चाइना का कैपिटल बीजिंग एंड इंडिया का कैपिटल न्यू दिल्ली। ये भी गलत किया था, अभी मैंने देखा क्विज़ में, थोड़े दिन पहले क्विज़ लिया था तो आपने, अ, दिल्ली और न्यू दिल्ली में ऑप्शन आया था, तो कितने सारे बच्चों ने दिल्ली किया है। न्यू दिल्ली इंडिया का कैपिटल। ऐसे क्वेश्चंस भी गलत करोगे ना तो फिर मैं क्या बोलूँ अभी तुमको। नेक्स्ट है which country military has stage a coup and declare a state of emergency for one year. ये किस कंट्री ने किया है? वियतनाम, थाईलैंड, पाकिस्तान, म्यांमार या भूटान। सो ये किया है म्यांमार ने। म्यांमार ने मिलिट्री को उतार दिया है एंड डिक्लेयर कर दिया है स्टेट ऑफ इमरजेंसी एक साल के लिए। इधर जो इनकी पीएम थी आंग सान सू की, उनको भी हटा दिया गया है, उसकी जगह एक न्यू एक्टिंग प्रेसिडेंट लाए गए हैं। और ये जो आंग सान सू की है ये पहली बार नहीं जा रही हैं। अ, अभी रिसेंटली क्या हुआ था, इनकी जो मिलिट्री है उन्होंने बोला कि, अ, इन्होंने इलेक्शन में कुछ गलती वगैरह की है और इसलिए ये जीती हैं, ऐसा बोल के उनको वहाँ से हटा दिया गया। इससे पहले भी वो काफ़ी टाइम जेल में जा चुकी है। आप अपनी सिविक्स की बुक खोल के देखना, सिक्स्थ की जो सिविक्स की बुक है उसमें भी आंग सान सू की के बारे में एक चैप्टर दिया हुआ है। She is like 74 year old, ठीक है, मोदी से भी मिली है ये। और ये क्वेश्चन ऐसे भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि म्यांमार हमारा नेबरिंग कंट्री है। ये क्वेश्चन 2021 के एनडीए एग्जाम में भी आया है।
आंग सान सू की को नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला है और इन्होंने अपनी एजुकेशन जो है वो इंडिया से ही की है। इंडिया का एक कॉलेज है श्री राम कॉलेज करके, वहीं से इन्होंने अपनी एजुकेशन की है। इनके ऊपर तो एक पूरी चैप्टर ही लिखी हुई है, तो मैं जितना भी बताऊँ उतना कम है। अगर आपको ज़्यादा जानने का इंटरेस्ट है तो आप देख सकते हो, बुक में रेफ़र कर सकते हो या गूगल पे भी चेक कर सकते हो। नेक्स्ट है who has been appointed as the first chief compliance officer of Facebook. तो आपको पता होगा जितने भी सोशल मीडिया साइट्स हैं एंड ओ टी पी साइट्स हैं जिन पे मूवीज़ या, अ, फिल्म आती है, जैसे हॉटस्टार हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, तो इन सब के लिए एक न्यू लॉ बनाने की बात की जा रही है। तो इसके लिए फेसबुक ने अपना एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया है पहली बार कि कोई भी अगर कंप्लेंट करता है, जैसे जैसे काफ़ी टाइम होता है आपके साथ भी कभी ना कभी हुआ होगा, आपकी कोई पिक्चर्स ले लेता है विदाउट परमिशन आपसे एंड then आप उसके, अ, अगेंस्ट कुछ कर नहीं सकते हो या आपको कोई भी कुछ भी बोल के चला जाता है। सो इन सब चीज़ों में अगर आपको कुछ कंप्लेन करना है तो आप कहाँ करोगे ऐसे साइट पे, तो उसके लिए ये चीज़ बनाई गई है। तो ये कौन रखा है, किसको रखा है इन्होंने, हेनरी मॉन्जी, ये नाम है उन पर्सन का, तो इनको बनाया गया है first chief compliance officer. Next is which of the following cricket team has won the Syed Mushtaq Ali trophy T twenty. तो ये ट्रॉफी किसको मिली है, कर्नाटक, बड़ौदा, तमिलनाडु, रेलवेज या बंगाल। तो ये मिली है तमिलनाडु को। ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है World Wetland Day is observed every year on. World Wetland Day कब ऑब्जर्व होता है, ये किया जाता है सेकेंड ऑफ फरवरी को। Next is who is the author of the book Yes Man the untold story of Rana Kapoor. Options है ए शिवाथनु पिल्लई, निधि, प्रेम प्रकाश, पवन सी लाल या जयराम रमेश। तो इसकी करेक्ट आंसर है Pawan C Lal. Next is Hal Holbrook who passed away recently was a an. जो ये हैल होलब्रुक हैं ये किस फील्ड से रिलेटेड हैं, पॉलिटिशियन थे, जर्नलिस्ट थे, रेडियो एस्ट्रोनॉमर थे, एक्टर थे या प्लेबैक सिंगर थे। तो ये एक एक्टर थे। नेक्स्ट है which state has launched two scheme to provide momentary assistance to college student and literary body of the state. किस स्टेट ने लॉन्च किया है दो स्कीम्स स्टूडेंट्स को और जो, अ, बॉडी होती है, जो ऐसी मतलब कोई कम्युनिटी होती है जो पढ़ाई के लिए कुछ करती है, उनको मॉनेटरी असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए। तेलंगाना, म-, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, असम या उड़ीसा। तो ये असम की गवर्नमेंट ने किया है।
नेक्स्ट है which state CM has launched हर घर पानी हर घर सफाई मिशन। ये एक मिशन लॉन्च किया गया है हर घर पानी एंड हर घर सफाई। ये कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश, कर्नाटका या आंध्र प्रदेश? तो ये किया है पंजाब ने। ये स्टेट वाले मिशंस तो चलो ठीक है, पर जितने भी नेशनल मिशंस होते हैं जो ऑल ओवर इंडिया में लागू होते हैं उन सबको आपको अच्छे से याद करना होगा। और जो ये पीएम वाले होते हैं, पीएम जन आरोग्य, पीएम सर्वनिधि, इस टाइप के जो होते हैं उसको तो पक्का ही याद कर लेना। नेक्स्ट है in which city India's first centre for wetland conservation and management has been established. कौन सी सिटी में इंडिया का सबसे पहला सेंटर बना है वेटलैंड कंजर्वेशन और मैनेजमेंट के लिए? अलपज़ू, केवाड़ी, चेन्नई, बैंगलोर या लखनऊ? तो ये बनाया गया है चेन्नई में। नेक्स्ट है what is India's rank in Economics Intelligence Unit Democracy Index 2020। ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज इंडिया क्या है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी कंट्री है, ये आपको पता होगा। पर इस वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी कंट्री है, लेकिन इसकी रैंक कितनी आई है? इसकी रैंक आई है 53। सो डेमोक्रेसी है इंडिया में ऑल ओवर पूरी कंट्री, ठीक है, और मतलब मिलिट्री या कोई एक्सटर्नल पावर यहाँ पे दखल अंदाजी नहीं करती है, लेकिन जो इलेक्शंस होते हैं क्या वो फेयर तरीके से होते हैं या नहीं, उन सब चीज़ों को चेक किया जाता है और उस हिसाब से ये रैंकिंग दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which word has been named as Oxford Hindi word of 2020। Important question है ये। ऑक्सफोर्ड ने हर साल में मतलब ऐसी जो बड़ी बड़ी डिक्शनरी होती है वो अपना एक वर्ड देती है कि साल में सबसे ज़्यादा बार सर्च किया जाने वाला या सबसे ज़्यादा बार खोजे जाने वाला वर्ड कौन सा है। तो ऑक्सफोर्ड ने 2020 के लिए जो वर्ड दिया है तो इसके ऑप्शन है महामारी, कोविड नाइन्टीन, संविदा, आधार या आत्मनिर्भरता। तो करेक्ट आंसर है आत्मनिर्भरता। ऑप्शन देख रहे हो कितने क्लोज हैं। नेक्स्ट है और 10 क्वेश्चन ही बचे होंगे, जल्दी से कंप्लीट करते हैं। Name the Indo US joint military exercise which is going to be held in Rajasthan from February 8 to 21. February 8 से 21 के बीच में एक एक्सरसाइज हुई थी इंडो और यूएस की, इंडिया और यूएस की। इसका नाम क्या है? सूर्य किरण, सुरक्षा कवच, युद्ध अभ्यास, मैत्र शक्ति या संप्रीति। तो ये हुई है युद्ध अभ्यास, इस एक्सरसाइज का नाम है। सो ये जो सूर्य किरण है ये एयरफोर्स करती है, सुरक्षा कवच जो है ये आर्मी और पुलिस मिलके करती है, युद्ध अभ्यास का तो हो गया इंडिया एंड यूएसए। जो मित्र शक्ति है ये इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में होती है। संप्रति किसके बीच में होती है? You will have to tell me, okay? आप कमेंट करके मुझे ये बताएंगे। नेक्स्ट है who has been appointed as the CEO of Amazon after Jeff Bezos step down. तो जेफ बेजोस जो थे अमेजन के सीईओ, वो अपनी पोजीशन से हट चुके हैं। अभी न्यू सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? ऑप्शन है करण बाजवा, जेना, एंडी ड्यूरेट पैंशियो या जेन। तो इसकी करेक्ट आंसर है एंडी जैसी। ठीक है, ये अभी न्यू सीईओ बनेंगे अमेजन के। अमेजन इतनी बड़ी कंपनी है, मे बी इसके सीईओ पूछ सकते हैं अभी जब चेंज भी हुआ तो। नेक्स्ट है Padmashri doctor Anshu Jamsena hold the record for the fastest woman to do a double summit in the Mount Everest in. तो इनको पद्मश्री अवार्ड मिला है डॉक्टर अंशु को। इन्होंने माउंट एवरेस्ट फास्टेस्ट चढ़ा है, वो भी दो बार। तो इनका रिकॉर्ड टाइमिंग क्या है? इनकी रिकॉर्ड टाइमिंग है 118 आवर्स एंड 15 मिनट्स। ठीक है, 118 आवर्स एंड 15 मिनट्स। तो इसको अगर डेज़ में देखा जाए तो ये होगा अराउंड चार से पाँच दिन। ठीक है, नेक्स्ट है which country has topped the Economist Intelligence Unit Democracy Index 2020। किस कंट्री ने टॉप किया है? तो ये किया है नॉर्वे ने। नेक्स्ट है who is the writer of the book the little book of encouragement. ये बुक किसने लिखी है? संपूर्णा सिंह, हावर्ड कटलर, तेनजिन डेस्मॉन्ड या दलाई लामा। तो ये लिखी है दलाई लामा ने। On which date World Cancer Day is observed. तो वर्ल्ड कैंसर डे कब देखा जाता है? ये होता है फोर्थ फरवरी को। Can you please tell me the theme of this? Theme क्या है? क्योंकि मैंने इसको पढ़ा दिया है इसलिए पूछ रही हूँ। नेक्स्ट है who among the following has become India's youngest female pilot at 25। तो यंग इंडिया की यंगेस्ट फीमेल पायलट कौन बन गई हैं? सृष्टि गोस्वामी, भावना कंत, विनीता गुप्ता, आयशा अजीज़ या माला अडिगई। तो ये हैं आयशा अजीज़, ये बन गई हैं इंडिया की यंगेस्ट फीमेल पायलट। नेक्स्ट है in which city Aero India 2021 is being organised. So February 3 से 5 तक एरो इंडिया करके एक प्रोग्राम हुआ था, ये कौन सी सिटी में हुआ था ये पूछा जा रहा है। तो ये हुआ था बेंगलुरु में।
नेक्स्ट है who has appointed who has been appointed as acting chief of Central Bureau of Investigation. तो एक्टिंग चीफ की तरह किसको अपॉइंट किया गया है सीबीआई के लिए? प्रवीण सिन्हा, जयंत कुमार, कमरान रिजवी, आर एस शर्मा या अरुण गोयल। तो ये किया है प्रवीण सिन्हा को। So this was the last question. I hope this session was fruitful for you and आज आपने कुछ नया सीखा होगा। तो अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल पे अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना। Also if you are not on our Telegram, do join it, it will be very helpful for you if you are an MNS aspirant. So thanks again, see you all in the next video.